नमस्कार दोस्तों मस्संदीप आप सभी का फेर स्वागत है इक और नई वीडियो में दोस्तों आज में हम बात करेंगे बिए फस्टियर हिंदी फश्ट पेपर के बारे में तो जैसे पिछली वीडियो मैंने आप ileny जो see कुष्चन आते हैं प्रस्ट पेपर में जाइसी कवीर दास तुलसी दास तीक तो उस दिन मैंने चुछ दास की बात की ती आज की जितने भी कुष्चन होने वाले वह जाइसी जी से रिलेटेड होने वाले तो आपको ध्यान से देखना है और अच्छे से पढ़ना है ठीक है और जो आपको अच्छे लगे कुष्चन वह आप नोट डाउन कर लीजेगा और आपको वीडियो को इंट तक जरूर देखना है क्योंकि आप मैं चाहता ही हूं कि आप ज़रा से कनफीज मत हों जो भी कुष्चन पढ़े अच्छे से पढ़े जिससे आपको एक्जाम में प मौँद्दीन डीन इंबर उसमान है तो इसका जो राइट रहेंट हो जाएगा क्या हो जाएगा जिन को मालूम्न आपको नहीं बता सकते हैं तो जो राइट रहें वह जाएगा सी नॉमबर ठीक है मौद्दीन वीडियो में अगे बढ़ने से पहले में आप लोगों को यह कुछ भी पोशना चाह रहे हैं चाहिए ब हंब कि सी भी ऊंडूर जाहरें तो और यह सारे कोइश्चन है इनकी मैंने पीडियाप बना लिए इतने भी वीडियो में यह सारे कोइश्चन आपको कहां पर मिलेंगे यह वीडियो को एंड में बता दूंगा कि आप यह कुस्टिन कहां से डाउनलोड कर सकते था कि दूसरा कि अधाय कहां के रहने वाले थे नमबर एक जमशेतपूर बी नमबर नहाँ गीर सी नंबर जाएस डी नमबर ही से कोई नहीं तो भाई जाएसी जी जो रहने वाले थे वह थे इसका जो राइट और है देंबर सी नंबर है ज्यानाश्राई डी नंबर खूष्णा से ये पूष्टन में कई वार पूंचा गया है मैंने देखाए कि तो इस ध्यान देना है आप लोगों को इन क्वेश्चनों को स्क्राइट रिट्सर जाएगा वह जाएका इनमबर प्रेमास रही के टिए जी जो थे मूप प्रमुक कभी थे प्रेमास रही के ठीक ए वे थे दोस्तो पहली बार एक्जाम देने जा है मैं उनको बता दूँ ठीक है इसका रहाmber विद्सावुश्ञають आदो आप लोगों को इसका रायट एंसर हो जाएगा डिन जाए सी जो भी ए फस्टीर के स्टूडेंट है ठीक है जो भी फस्टेर के स्टूडेंट है उनका exam जो होने ओब्जेक्टिव जानी की multiple questions आएंगे ठीक है पूरे आप लोगों को जितने वी question तो आपको उसमें क्या करना इसी तार के मिलेंगे उसके नीचे उसका आफसन रहेंगे का खा घा खा करके तो जैसे यह को ॉसक्ट होगा उसको आपको सीलेक्ट करके ठीक है उसके सामने गोला होगा उस पे आप को मार्ग करना होगा एक कोश्चन पेपर मिलेगा और एक मिलेगी जिस पर आपको गोला बनाना होगा जब आप जाएंगे कंफ्यूजन होगी तो वहां पर जाएंगे तो ऐसी बात नहीं आप लोगों को जो टीचर होंगे फरस्ट वह सब पूरी डीटल में बता देंगे कैसे डालिएगा ओमयार सीट कैसे फिल करें तो वहां से भी आप लोगों काफी आइडिया मिल जाएगा और जब आप एक्जाम देने जाएंगे तो वहां पर आपके जुस्तर जो टीचर होंगे वह अच्छे से बता देंगा आपको टेंसर लेने क्या आ सकता नहीं है नेस्ट को सब्सक्राइब करते हैं दिवेदी युक के निबंदकार है नंबर एक केशो दास भी नंबर स्वी पूजन सहाय और सी नंबर है दिनकर डी नंबर डाक्टर स्याम सुन्दर दास यह कोश्चन पिछले उससे रिपीट हो गया दोस्तों पिछले जब मैंने वीडियो प्लोट सब्सक्राइब क्या था नंबर एक है अब है बी नंबर निसान और तो इस कोस्टेंगे राइट रोता है वह होता है युद्य नंबर विप्डान ठीक है दोस्तों मैं आप लोगों ज़्यादा भी टाइम वेश्ट नहीं करना चाहता जो भी इनस आंसर होगा कुश्चन का म मैंने सेट कर लिए क्योंकि आप लोगों को मैंने चाहिए तक ज्यादा टाइम वेस्ट हो फाल दू आप लोग का अधर तो इसलिए मैं इसका राइट एंसर जो भी होता है मैं जल्दी से बता देता हूं आप कर सकते हैं यह सब आइडिया आपको लग जाएगा कि हैं एक्जाम में किस प्रकार के कोश्चन आते कैसे क्या प्रोसेस होता है बस यहीं और हाँ जाइसे से रिलिटेट कभीर दाजन सब को कोश्चन तो आना ही आना है कुछ ना कुछ कुश्चन आपको 100% देखने के मिलेंग नमबर एक सुरी जाइसी के किस ग्रान तुमें साथ चुपाई के बाद एक दोगा है तो नमबर एक पदमावत बी नमबर अकरावट सी नमबर होली नामा और डी नमबर है आकरी कलाम तो इस कोश्चन को राइट एंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नमबर ठीक है यह क्या समय होगा आपको मालू है तो सचर्सक्शन का प्रतीक है फिर साथ प्रसंचा की नमबर एक बाबर बी नमबर एक थीति सी नंबर जहां गी डी नंबर होमाइब तो जो इसका रायट एंसर होता है वह होता है क्या होता है अद्ध anonymous सूरी के आतिक जायसी ने जो परसंसा की थी उसका नाम है बाबर बाबर के बारे में आप लोगों को आई हो मालूम ही होगा और जायसी के बारे में कभीरताई सब आप लोगों ने पहले पढ़े बस आप लोगों को ध्यान से रिपीट कर लेना दोफ्तों कि यह सब 10th और 12th के के प्रति प्रेम निवेधन है नंबर एक कहरा नामा वी नंबर मसल लामा लख नंबर पदमावध ड़ी नंबर अखरावट तो इस को मणको राइट एंसर होता है वह औट अब ति को मोछ्ट्व नहिंस को शैने कि शित्वली रेखा कि जाइसे से रिलेटेड है तो जो चेतर रेखा है वो जाइसे से रिलेटेड है यानि कि जाइसी की रचना है पदमावद में पदमावती किसका प्रतिक है पदमावद जो है उसमें पाधमावती किसका प्रतिक है नमबर और परभाध है ब। तो इस पूसें को जाएगा वह जाएगा लुचि परमात्मा का पृति पदमाक्त में परमात्मा का प्रतीक ध्धान देना आपको लोगों और रंग मति-वर रत्निसेन कि बात रहे नमबर पनमावत नमबर अखरावत से नमबर चेट्रिक और नमबर कनावत तो उब झिरें पाद के तो इसक्षिन को मालों। turtle बता है ओ डूर्ब इंशने तो इस तौहसं को जो डूर तरो होता है वह होता है ए नम्बर पदमावट थी कैफ फर अग्जिट कोश्चन हैует है जैसी किस जाथ के थे वह इंपार्टन कोश्चिण नागमती ब्योग खंडिक किस्क्रत के अनुपम भी दिए नमबर एक अखरावट वी नमबर से तरेखा सी नमबर मसला नामा और डी नमबर पदमावत तो इस कोश्चिन के तो राइट एंसर होता है वह होता है पदमावत ठीक है पदमावत में नागमती वेग वरण का पूरा वरण किया गया है ठीक है राइट एंसर इसले डी नमबर हो जाएगा पदमावत नेस्ट कोश्चन है जैसी की किस क्रत में सेरसा का उल्ले किया गया है नमबर एक पदमावत बी नमबर अकरावत सी नमबर चित्रे का डी नमबर कनमावत ठीक है तो इसी तरह कोश्चन आएं की हैं तो इसमें यही सारे को देखिने को मिलेंगे तो इसका रइट एंसर हो जाएका वे नंबर पद्मावत ठींक है जाषी की कि हो पद्मावत होच doc सेरसी खाशय का सूरि का पदमवद में लेक्ष किया गया है जाइशी की कुरूपता को देखकर कौन हसा था नम्बर बाबर b वेपाई c नम्बर ब्रहामट d नम्बर सेरसा था daí तो जू जाइशी को कुरूपता को देखकर हसा था वाँस का नाम है शेर सा सूसरी सा ठीक है डी और रायट रोजा जाएगा सेर साने ठीक है नश कोषिदे आं गां हम जे मुख्डेखा तें हसा सुना तोल आए आ सु किस पंग किसकी है कि तुझ यह पंगती है यहां हो गया है आप समय तो है ठीक है तो टाइप करने तोड़ा मिश्च हो जाता है जे मुख देखा तेह सा सुनो सुना तो आया आसू पंक्त किस की यह जो पंक्त लिखी गई है किसके द्वार लिखी गई है किसकी है नमबर एक उसरो भी नमबर जैसी सी नमबर उस्मान डी नमबर सेक नभी तो राइट एंसर इसका और डे नमबर चांदी तो इस को जो राइट एंसर होता है कि इसका राइट एंसर हो जाता है बी नमबर हिरदे पादमावत में जो सिंगल है वो हिरदे का प्रतीक है तो दोस्तों आज किस वीडियों बस इसने क्यों अगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी तो प्लीज इस कमेंट सेक्शन में बताइए मैं और वीडियो आप लोगों को तक प्रवाइट करने की पूरी क्योसिस करता रहूंगा ठीक है और हाँ इससे पहले मैंने बहुत सारी वीडियो अप्लोड कर दी अगर अभी तक आपने नहीं देखा तो चैनल पे जाके देख लीजिए व अगर आप मैं पेस्बूक से ज्यादा आसान रहेगा तो आप चाहें तो यहां से भी कर सकते हैं अगर आप कमेंट करेंगे फेस्बूक पे जाके तो आप महासमें आप लोगों को प्रवाइट कर दूगा इसका लिंक भी वीडियो की दिसकस्विए मिल जाएगा और टेले गिलाम चैनल भी मिल जाएगा अगर टेने गिलाम जो भी स्टूडेंट यूज करते हैं वह से जॉइन हो जाए मैं उनका वहें पर हिल्प करता रहूंगा तो आपको मिलते किसी नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद जैवारत